आदो के बाद आखिरकार राजस्तान क्रिकेट एसोसियेशन के आज ताले खोल दिये गए हैं। करीब तीन महीने से ताले लगे होने के बज़े से खिलाडियों के सामने भी कई तरीकी की मुश्किले आ रही थी गहलोज सरकार बढ़ने के फोरण बाद सबसे पहले आरसीये की कारकारणी बहाल हुई थी और कारकारणी अध्यक्ष सिपी जोशी ने आरसीये के सदस्यों के साथ बाठक शुरू कर दी थी फिल्हाल ताले खोलने से अब उमीद जाक सकती है कि राजस्तान क्रिकेट एक नई दिशा की तरफ जोश के साथ आगे बढ़ेगा तो काफी विवादों में रहा था आरसीये और आज जब ताले खोले गए यहां पे तो एक नई उर्जा यहां पर महसूस की जा सकती है खासकर के उन खिलाडियों को जिने बहुत उमीदे हैं जिनका रास्ता यहां से होकर के गुजरता है लक्ष है उनका जीवन में और गहलोत सरकार बनने के फोरण बाल सबसे पहले बात करें तो आरसीये की कारकारणी बहाल हुई थी और आज ताले खोल दिये गए हैं तान किर्केट संग ने जिसको अभी रजिश्टार साहब ने बहाल कर दिया है वापस उन्होंने आई पेल के तैयरिश शुरू कर दी है जो कि मार्च में होने वाले हैं जो भी हमारे ड्यूस थे और उसके लिए कमिटी बना दी गही है और कोट के भी आदे से तो ड्यूस य तो कई महीनों से विवाद चल रहा था यहां और कई तरीके की तस्वीरे भी निकल करके सामने आई थी तमाम विवादों के बाद आखिर कार राजिस्थान क्रुकेट असोसियेशन यानि कि आर्सिये के आज ताले खोल दिये गए करिब तीन महीने से यहां पर ताला लगा ह हुआ था खिलाडियों को काफी दिक्कते हो रही थी मुश्किले पेश आ रही थी गैलोस सरकार बनने के फॉरान बाद सबसे पहले आर्सिये की कारकारणी बहाल की गई थी क्यूकि यूवा ऐसे जो खेल अपना लक्ष बना चुके हैं कारियर है उनका और इसमें आगे बढ दस्यों के साथ बैठक भी शुरू की और आप ताले खोल दिये गए हैं जिससे क्रुकेट में बात की जाए राजस्तान की तो एक नई दिश्रा की तरफ आगे बढ़ेगा